हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका useful tips and tricks for home channel में, जहां पर हर बार की तरह इस वीडियो में भी मैं आपके लिए लेके आई हूं होम एंड किचन रिलेटेड बहुत ही कमाल के और उतने ही useful tips and hacks जो आपके डेली के कुछ मुश्किल लगने वाले कामों को आसान कर देंगे, जिससे आपका काफ़ी सारा टाइम और पैसा भी बच जाएगा। तो चलिए आज के इस नए वीडियो को शुरू करते हैं। और आज की पहली टिप है इस ऑयल के बॉटल को लेकर। जहाँ पर भी हम ऑयल की ये बॉटल या फिर ऑयल का कोई भी बर्तन वगैरह रख देते हैं तो आपने देखा होगा जहाँ पर भी हम इस बॉटल को रखते हैं तो वहाँ पर ऑयल की एक रिंग बन जाती है और वो सरफेस भी काफ़ी ऑयली और चिपचिपा हो जाता है। कई बार इसके नीचे हम कोई छोटी सी प्लेट वगैरह तो रख देते हैं, लेकिन ये जो प्लेट होती है ये भी ऑयल के कारण काफ़ी चिपचिपी होती है। बाद में इसे भी क्लीन करने के लिए हमें काफ़ी टाइम लगता है। तो ऐसा हम क्या करें जिससे कि ऑयल रखने के बाद ये ऑयली चिपचिपा भी सरफेस ना हो जाए और ये बॉटल भी अच्छी तरीके से कवर हो पाए। तो इसके लिए यहाँ पर हम कोई बर्तन वगैरह बिल्कुल भी इस्तेमाल नहीं करेंगे। इसके लिए मैंने यहाँ पर लिया है सिल्वर फॉइल पेपर, जो हम सबके किचन में होता ही है। जिस भी ऑयल के कैन या फिर बॉटल को आपको कवर करना है उसके साइज़ का छोटा सा पेपर आप कट कर ले और उसे कुछ इस तरीके से इस बॉटल के बॉटम पर आप कवर कर ले। तो आप देखेंगे इसी बॉटल के साइज़ का एक बहुत ही बढ़िया इस सिल्वर फॉइल पेपर से एक अच्छा सा बोल बनकर तैयार हो जाएगा, जिससे आप आसानी से निकाल और रख भी पा सकते हो। अगर आपके घर में बड़ा सा कोई ऑयल का कैन है, हम सबके घर में पाँच लीटर पंद्रह लीटर का कैन भी होता है, तो उसे कवर करने के लिए हमारे पास इतने बड़े बर्तन भी नहीं होते। तो ऐसे बड़े कैन को कवर करने के लिए आप इस सिल्वर फॉइल पेपर का ज़रूर इस्तेमाल करें, जिससे पंद्रह से बीस दिन में आप एक बार चेंज भी कर सकते हो। मेकअप करना हम सबको अच्छा लगता है, लेकिन जब टर्न आता है इस मेकअप को रिमूव करने के बारे में, तब कई सारे ऐसे मेकअप रिमूवर होते हैं जो इस्तेमाल करने के बाद कई लोगों की स्किन जो काफ़ी सेंसिटिव होती है, ड्राई होती है, तो मेकअप रिमूव करने के बाद उनकी स्किन और भी ड्राई हो जाती है, स्किन पर थोड़ी सी जलन भी हो जाती है। तो ऐसा क्या करें जिससे कि हम मेकअप भी रिमूव कर पाए और हमारे स्किन पर बिल्कुल भी जलन ना हो, स्किन बिल्कुल ड्राई भी ना हो पाए। तो इसके लिए पर्सनली मैं तो यूज़ करती हूँ दूध का। जी हाँ, मेकअप रिमूव करने के लिए ये नेचुरल इंग्रेडिएंट्स बहुत ही बढ़िया काम करता है और ये दूध है जो हमारी स्किन पर बहुत ही बढ़िया काम करता है, जिससे हमारी स्किन और भी सॉफ्ट हो जाती है। तो कोई केमिकल से भरे मेकअप रिमूवर यूज़ करने से बेटर है कि आपकी स्किन भी अगर ड्राई हो, सेंसिटिव हो, तो मेकअप रिमूव करने के लिए आप भी कॉटन पर थोड़ा सा दूध ले लें और उससे मेकअप रिमूव करें, तो आप देखोगे मेकअप तो रिमूव हो ही जाएगा, दूध से आपकी स्किन भी काफ़ी सॉफ्ट हो जाएगी।
हम सबके घरों में कुछ ग्रिल वाले दरवाजे, खिड़कियाँ वगैरह होती है। इस ग्रिल के पीछे ही तुरंत कांच होने के कारण इसके ऊपर जो भी ग्रिल वगैरह लगे होते हैं, इसे साफ़ करते वक्त हमारा हाथ इसके दोनों तरफ नहीं पहुँचता है, तो इस ग्रिल को हम अच्छी तरीके से साफ़ नहीं कर पाते हैं। तो ऐसे ग्रिल को साफ़ करने के लिए हम करेंगे एक बहुत ही बढ़िया जुगाड़ू हैक और इसके लिए हमें चाहिए दो टूथब्रश। तो यहाँ पर मैंने दो पुराने टूथब्रश ले लिए हैं और एक से दो रबर बैंड से हम इसे इस तरीके से सिक्योर कर देंगे। तो बिल्कुल मार्केट में जैसा ग्रिल क्लीनिंग करने के लिए ब्रश मिलता है वैसा ही हमने घर पर तैयार कर लिया है और इन्हीं दोनों टूथब्रश की हेल्प से आप देखोगे दोनों साइड से अंदर बाहर से हम इस ग्रिल को बहुत ही अच्छी तरीके से क्लीन कर पाएंगे। डेली जब भी हम रोटी या पराठे वगैरह बेलते हैं तब आपने देखा होगा कि किचन काउंटर पर रखा हुआ ये जो chakla है बार-बार फिसलता रहता है। कई लोग इसके नीचे नैपकिन पेपर वगैरह तो बिछाते ही हैं, तो रोज़-रोज़ कोई नैपकिन या फिर न्यूज़पेपर ढूंढना या फिर रोज़-रोज़ इसे साफ़ करते बैठना, इससे अच्छा है कि इसका कोई हम परमानेंट सॉल्यूशन ही निकाल दें। तो किचन काउंटर पर या फिर कहीं पर रखने के बाद ये जो chakla है ये बिल्कुल भी स्लिप ना हो, इसके लिए हम लेंगे यहाँ पर तीन से चार रबर बैंड। आपके चकले पर जितने भी पैर है, जितने भी स्टैंड है, उसके अकॉर्डिंग आप यहाँ पर रबर ले लें और इसके पैरों पर कुछ इस तरीके से इस रबर बैंड को लगा दें। फेविक्विक डबल साइडेड टेप की हेल्प से आप इस रबर बैंड को चिपका दें, या फिर अगर आपको इसे चिपकाना नहीं है तो आप किचन काउंटर पर जहाँ पर इसके पैर आते हैं वहाँ पर इस रबर बैंड को रख दें। तो आप देखोगे रबर बैंड के कारण बहुत ही बढ़िया इसको ग्रिप मिलेगा। अब रोटियां वगैरह बेलते वक्त ये chakla बिल्कुल भी स्लिप भी नहीं होगा। कई लोगों का ऐसा कहना होता है कि इस chakla अगर प्रॉपर तरीके से सुखाया ना जाए या फिर इसे धूप ना दिखाई जाए तो इस चकले के ऊपर बहुत ही जल्दी फंगस आ जाता है, ये chakla सफ़ेद हो जाता है फंगस के कारण। तो इस चकले को फंगस से बचाने के लिए आप जब भी चकले को अच्छी तरीके से पानी से धो ले तो इसे सुखाने के लिए ज़रूर रखते। अगर आपके घर में कहीं धूप नहीं आ रही हो या फिर आपके एरिया में धूप नहीं आती हो, बारिश का सीज़न है, ठंड का मौसम है जहाँ पर धूप अच्छी तरीके से नहीं आती या फिर काफ़ी कम आती है, तो ऐसे दिनों में जब भी आप खाना बनाकर गैस को बंद कर दे तब गैस थोड़ा सा गर्म होता है या फिर रोटियां वगैरह गर्म करने के बाद जो हमारा तवा होता है ये भी गर्म होता है, तो इस तवे के ऊपर या फिर गर्म गैस के ऊपर आप इस चकले या फिर बेलन को रख दे तो आप देखोगे इससे इसमें जो भी मॉइस्चर वगैरह होगा वो निकालने में आसानी होगी।
किचन में और भी ऐसे वुडन स्पैचुला होता है या फिर वुडन के ऐसे कई ऐसी चीज़ें होती है जो मॉइस्चर के कारण इसके ऊपर फंगस वगैरह जमा हो जाता है। तो ऐसी चीज़ों को भी आप कम से कम हफ्ते में एक बार गैस पर इस तरीके से गर्म कर दे तो इसके ऊपर जो भी फंगस है या फिर मॉइस्चर वगैरह जमा होगा तो गर्म करने से ये भी निकल जाएगा और लकड़ी की ये चीज़ें काफ़ी दिनों तक ऐसे ही अच्छी रहेगी। सो फ्रेंड्स, आई होप कि आज के इस वीडियो में दिखाए गए ये सारे छोटे मोटे टिप्स एंड हैक्स आपके लिए भी ज़रूर यूज़फुल रहे होंगे। और मेरी ये मेहनत अगर आप तक पहुंची होगी तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिए। इसमें से कौन सी टिप आपको नई और यूज़फुल लगी हमें कमेंट कर कर ज़रूर बताएं। और अगर अब तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी जाकर सब्सक्राइब कीजिए। सब्सक्राइब बटन के आगे एक नोटिफिकेशन बेल है, उसे भी प्रेस करना बिल्कुल ना भूलिए।